दोस्तो डेली करेंट अफेर कुईज में आप सभी का स्वागत है आज हम देखने वाले 22 जून की करेंट अफेर जो कि सभी प्रिक्साओं के लिए मैध्पून होती है तो आप इस वीडियो को सुरू से लेके एंड तक देखेगा जो आप एक से डेट गंटे की करेंट अफेर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना अपने दोस्तों के साथ में सेर करना चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे नीचे रेटकल का बटन दिखा है बेल आइकन को भी ओन रखीगा ताकि आपके पास डेली वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहे हैं अब एक ओफिस खुला है कहां पर कोटा में अगर आप कोटा के आसपास रहते तो आप उसको विजट कर सकते हैं और अनकेडमी के बारे में और पूरे सब्सक्रिप्शन सब चीज़ों के बारे में जान सकते हैं दोस्तों आज की वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप से question of the day पूछूंगा जिसका अंसर हर एक student को comment box में बताना होता है और इसी question का answer मैं आपको इस वीडियो के end में बताऊंगा question है noble पुरुषकार जीतने वाली पर्थम बारते मेला कौन थी इसका अंसर हर एक student को comment box में बताना है वीडियो के end में फिर मैं इसका answer सही बताऊंगा चले जी शुरू करते हैं आज की current affair को दोस्तों अगर आपको किसी भी current affair का question का answer पता है तो comment box में बता दीजेगा पहला question है हाल ही में मैं 2022 में भारत का कुल निजयात कितने परतिशत बढ़ा है आपकी option है 17 परसेंट 32 परसेंट 24 परसेंट या इन में से कोई न है तो मेरे प्यारे दोस्तों इस question का जो सही आंसर होगा वे आपका 24 परसेंट हो जाएगा तो यह आपका पहले question का answer है दूसरा question है हाल ही में खबरों में रहा गया mission किस अंत्रिक्स agency से संबंदित है तो इस question का दोस्तों right answer हो जाएगा बिल्कुल ESA यानि की European Space Agency से संबंदित है तो इस question का right answer आपका B हो जाएगा तो यह आपको question number 3 है आपका राजसान उच नया लेके नए मुख्य नया जीज की रूप में किसे निक्स क्या गया है दोस्तों इस question का right answer हो जाएगा सिंदे सांबाजी सिवाजी इस question का right answer है तो यह आपको याद रखना है अगला question आता है बीस जून को PM मोजी ने किस सहर में मस्तिक्स अनुसंदान केंद्र का उधगाटन किया है तो मेरे प्यारे दोस्तों इस question का सही आंसर हो जाएगा बेंगलूर में यानि कि D is the right answer अगला question आता है हाल ही में किस अंतरास्टे हवाई अट्टे को विस्वास तो मेरे प्यारे दोस्तों इस question का right answer हो जाएगा हमद अंतरास्टे हवाई अट्टा जो कि आपका B right answer होने वाला है तो यह आपको यादखना है अगला question आता है भारत का पहला dark sky reserve कहां बनाया जाएगा तो मेरे प्यारे दोस्तों इस question का right answer हो जाएगा लद्दाक में यानि कि C is the right answer अगला question आता है कि हाल ही में कहा आजित महिला सान्ती और सुरक्सा संगोस्टी में भारतिय महिला सेनिको ने भाग लिया है इस question का दोस्तों right answer हो जाएगा मंगोलिया यानि कि C is the right answer अगला कोशन आता है गुस्तावो पेट्रो को किस का नया रास्पती चुना गया है जो 7 अगस्त को पद समाले गए दोस्तो इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा कोलंबिया को यानि कि D राइट आंसर होगा नोवा कोशन है संगाई सयोग संगतन चेत्रिय आतकवादी सरचना बैठक 2022 की मेजबानी किस देश ने की है तो इस कोशन का सही आंसर मेरे प्यार दोस्तों क्या हो जाएगा भारत हो जाएगा यानि कि B is the right answer ठीक है और यहां पर अगर मैं बात करूं दोस्तों SEO की स्थापना कब हुई थी यानि कि संगाई कोर्पोरेशन और्गनाईजेशन की स्थापना दोस्तों 2001 में हुई थी यह भी आप लोग याद रख सकते हैं अगला कोशन आता है गुहाटी उच नया लेकिन नए मुख्यन यादीज के रूप में किसे निक्त किया गया है दोस्तों इस कोशन का राइट आंसर होजेगा बिल्कुर रेसीमन मैनार भाई चाया यानि की राइट आंसर इस डी यह आपको याद रखना है भई चलिए अगला कोशन आ जाते हैं आपका हाल ही में साइबर सुरक्षा और राश्टी सुरक्षा पर राश्टे सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा तो इस कोशन का दोस्तो राइट आंसर नई दिल लिए हो जाएगा यानि की बी इस दार राइट आंसर अगला कोशन है हाल ही में किस संस्थान ने 2022 गलोबल टेंडर्स रिपोर्ट जारी की है इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा बिलकुर सही है UNHRC यानि की राइट आंसर ऑप्शन सी यह आपको याद दखना है और इसकी फुलफोर्म क्या होती है दोस्तों UNHRC की फुलफोर्म होती है United Nations Human Rights Council तो यह आपको याद दखना है अगला कोशन आपका आजाता है कि T20 अंतरास्टे क्युकेट में अर्ध सतक लगाने वाले सबसिक उमर्द राज भारते के लाड़ी कौन बने है दोस्तों इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा दिनेस कारते ठीक है हाल ही में उन्होंने दक्सिन आफरीका के किलाब T20 मैच में 27 गेंदों में 55 रण बनाएं अगला कोशन है हाल ही में किस देश ने SEO सदस्य देशों के लिए Solidarity 2023 नाम से एक संयुक सीमा अभ्यान आजित करने का प्रस्ताव रखा है इस कोशन का दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा चीन में यानि कि B इस दा राइट आंसर अगला कोशन आता है हाल ही में Institute for Economics and Peace द्वारा जारी रिपोर्ट की अनुसार 27 सुचकांग 2025 में कौन सिर्स पर रहा है मेरे पियारे दोस्तो इस कोशन का राइट आंसर होजेगा Iceland यानि कि C is the right answer हाल ही में WTO का 12 मंत्री फ्ठीय संभिलन कहा अजित किया गया 16 कोशन मेरे पियारे दोस्तो इस कोशन का राइट आंसर होजेगा जेनेवा में यानि कि A is the right answer अगला कोशन है हाल ही में अमेरिका मेक्सिको कौन सा देज फीफा वर्ल्ड कप 2026 की मेजबानी करेगा तो इस कोशन का दोस्तो रहेट आंसर होजएगा बिल्कुल कनेडा में यानि की बी रहेट आंसर होजएगा यह दोस्तों 23 संस्क्रण होगा और 22 वा फीफा 2022 कहां पर वाता दोस्तों यह आप मUJSE कमेंट से कमेंट वोक समें बताएंगे यहाँ वाजबा है यह आपका क्या यह एक का व्यवज़ुटर पर था ठीक है इसका आंसर विएसर आपको लास्ट में बता ही दूंगा ठीक है क्योंकि फिर बोलों के सरा आपने आंसर नहीं बताया आप कोशिस करिए तब तक आंसर क्या होगा अभी रिविजन कोशन का भी आंसर बताना है अगनी वीरों के लिए तीन साल की डिगरी करेकरम किसी ने सुरू किया है यह कल का कोशन है और जो स्टार्टिंग में मैंन इसका अंसर नहीं बतायад तो इसका आंसर दोस्तों मदर टेरेस्वा अंसर अभी भी कमेंट बॉक्सों बता सकते एं और अभी जो मैं अपको बोला था कि 2018 वह कहारा पर दोस्तों कतरूर्ष कर रहें रहेता पुंसर लगा आपको कि कहला त ?्याहश्ज करणा करना होता है अ अगर आपको मैं वो सारे question करा रहा हूं जो एक्जाम के point वी से पंते हैं तो इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा आप time waste बिल्कुल भी मत करिए current affair पूरा दिन current affair current affair पढ़ने के लिए नहीं होती है current affair अगर आप 10 से 15 मिट पढ़ लिया बहुत है बट regular पढ़िए ठीक है यह basic फंडा होता है current affair को याद करने का कि regular पढ़िए एक भी दिन मत छोड़िए आपकी current affair बिल्कुल पक्की रहेगा अगर आप हर रोज एक दो घंटा current affair पे waste कर रहे हैं और फिर जाके gk और ही reasoning और मैं तो यह सब नहीं पढ़ता है फिर selection नहीं हो पा यह फंडा होता है दोस्तों किलियर करने का चलिए तो अगर आपको सेशन पसंद आयोगे लाइक करने आपने दोस्तों के साथ शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन पौन रखेगा ताकि आपकी पास वीडियो के नोटिफिक्शन पहुंचते रहें वाकी सभ वे करे लूए वेत्यों हनोगे रेल्गे सकते बैकन प्राइब का सब्सक्राइब करना रीक वीडि綠तesब अ klop MOM